नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं, वीडियो है निमरा अहमद का। उसका टाइटल है पहले इकरार फिर इनकार, ओ गॉड तेरी लीला अपरंपार। अच्छा, India dissed Pak once again. यार ये क्या हो गया भाई, चले देखते हैं।
Champions Trophy 2025 को पाकिस्तान होस्ट कर रहा है और बार बार पाकिस्तान ये कह रहा था कि क्या इंडियन टीम आएगी नहीं आएगी, कुछ सिचुएशन क्लियर नहीं हो रही थी। लेकिन अब बीसीसीआई की तरफ से फाइनल अनाउंसमेंट आ चुकी है जिसमें ये कहा गया है कि भारतीय टीम पाकिस्तान नहीं आएगी ड्यू टू सिक्योरिटी कंसर्न। उन्होंने कहा है कि हमारी टीम हमें नहीं लगता कि पाकिस्तान के अंदर सेफ होगी या उनको सिक्योरिटी भी दी जाएगी, इसी बेसिस पर पाकिस्तान ट्रैवल नहीं करेगी और हाइब्रिड मॉडल पर मैच खेले जाएंगे, यानी दुबई के अंदर पाकिस्तान वर्सेस इंडिया होगा। जितने भी मैच पाकिस्तान और इंडिया के हैं वो सारे के सारे दुबई के अंदर खेले जाएंगे। ये अनाउंसमेंट सुनने के बाद मोहसिन नकवी बहुत ज़्यादा तैश में आ, आ चुके हैं, बहुत ज़्यादा गुस्से में आ चुके हैं। उन्होंने मीडिया पर आकर कहा है कि हमें भारत से किसी भी किस्म की कोई तवक्को रखने की उम्मीद नहीं है, कोई बात करने की ज़रूरत नहीं है, अब हमें जो करना होगा हम कर लेंगे और भारत हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, ऐसा कहा गया है। तो अवाम की तरफ बढ़ते हैं, पूछते हैं अवाम से कि उनकी तरफ से तो इनकार आ चुका है, अब नेक्स्ट पाकिस्तान क्या करेगा, हाइब्रिड मॉडल पर मैच होंगे या नहीं होंगे, क्या आईसीसी बीसीसीआई की बात को रद्द कर पाएगा या नहीं। अवाम की राय लेते हैं, मिलते हैं वीडियो के एंड पे।
पहली बात, मैं हमेशा कहता हूं कि इस तरह की फेक इंफॉर्मेशंस ना फैलाई जाए। मैं फिर कहता हूं, आप मुझे रिपोर्ट दिखा दें, स्टेटमेंट दिखा दें कि बीसीसीआई ने ऑफिशियली इस वीडियो को बनाए जाने तक, इस वीडियो को बनाए जाने तक बीसीसीआई की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आई कि हम पाकिस्तान नहीं जा रहे। इस वीडियो के रिकॉर्ड किए जाने तक कोई स्टेटमेंट भारत की सरकार की तरफ से नहीं आई है कि हमारी टीम पाकिस्तान नहीं जा रही। यह खबर आई है मीडिया के सोर्सेज के मुताबिक। मीडिया का दावा है, इंडियन मीडिया का दावा है कि बीसीसीआई में जो लोग हैं, अधिकारी हैं, उनके मुताबिक पाकिस्तान को यह बता दिया गया है। अब ये सिर्फ सोर्सेज के हवाले से, अभी तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक, अब इसके बाद हो सकता है आजकल में आ जाए तो मे बी तब तक ये वीडियो ना गया हो या जाने वाला हो, लेकिन अभी तक ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई, इसलिए ये फेक इंफॉर्मेशन। अगर इसको आप इस तरह से बोलते कि भाई इंडियन मीडिया के सोर्सेज के मुताबिक, आपने डायरेक्टली कहा कि बीसीसीआई ने ऐसा कहा है, जी नहीं, बीसीसीआई से नहीं कहा है। आप मुझे एक स्टेटमेंट बीसीसीआई की दिखा दीजिए, बीसीसीआई ने कहा हो। ये इंडियन मीडिया के सोर्सेज के मुताबिक इंडियन मीडिया ये खबर दे रहा है। ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी भी नहीं आई है। मैं पिछले साल भर से कह रहा हूं ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई है, अभी भी नहीं आई।
मैं बिल्कुल जी, जो भी मोहसिन नकवी हो या कोई भी हो, मैं एक्चुअली उनको बैक करूँगा, क्योंकि ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं है, ये basically this is particularly and purely about my country. हम लोग ऑलरेडी एक दफ़ा गलती कर चुके हुए हैं एशिया कप में हाइब्रिड मॉडल इनका मान के हम लोगों ने अपनी इंटेग्रिटी को जो है तब क्वेश्चन किया था, हम लोगों ने अपनी सिक्योरिटी को किया था। मेरा नहीं ख्याल कि दोबारा किसी भी किस्म की बात इनसे की भी जानी चाहिए इस इशू पे।
आपको लगता है कि Champions Trophy की वक़्त रहेगी अगर इंडिया पाकिस्तान ट्रैवल नहीं करेगा, या फिर अगर हम कहते हैं कि हम हाइब्रिड मॉडल नहीं मानेंगे?
देखिए जी, cricket is bigger than any country. वो Pakistan, India, South Africa, West Indies, whatever. मैं बीइंग अ क्रिकेटर मैं यही कहूँगा कि क्रिकेट से बड़ा कोई मुल्क नहीं है, अगर if as far as cricket is concern.
Being a cricketer आपके ये कहने से क्या होता है जनाब? क्या उखाड़ लेंगे आप? क्रिकेट से बड़ा मुल्क होता है और ये इंडिया ने साबित करवाया है कई बार, एक दो बार नहीं कई बार। यही रमीज राजा थे जो कहते थे कि एशिया कप में अगर भारत नहीं आएगा तो हम भारत नहीं जाएंगे खेलने। भारत नहीं गया खेलने और पाकिस्तान आया खेलने भारत। हुआ कि नहीं हुआ? अगर इतने गट्स थे, क्रिकेट अगर किसी देश से बड़ा होता तो आप रोक लेते। हमने तो करके दिखाया, हमने बोला कि हमारे लिए तो देश बड़ा है, हमने तो करके दिखाया, हमने तो करके दिखाया। क्रिकेट से बड़ा कोई नहीं है, हम है ना, बीसीसीआई है क्रिकेट से बड़ा बड़ी। <laughs>
Champion trophy हो रही है, इंडिया को इसमें पॉलिटिक्स लेके नहीं आनी चाहिए। उनके पास और बहुत से इश्यूज हैं जहाँ पे वो अपनी जो है वो अपनी इसको पॉलिटिकल जो है वो स्कोरिंग कर सकते हैं, क्रिकेट के मैदानों पे नहीं। उनको
आप हर प्लेटफॉर्म पे जहां पे कश्मीर की बात नहीं होनी चाहिए थी आप वहां पे जाके कश्मीर की बात करते हो। जिन प्लेटफॉर्म से कारोबार की बातें करने के लिए गए हो वहां भी कश्मीर की बात करते हो आप। जिन प्लेटफॉर्म्स पे डेवलपमेंट की बात हो रही होती है उस पर भी कश्मीर की बात करते हो आप। और हमने क्रिकेट की बात कर दी तो मिर्ची लग रही है साहब, आप ही की दी हुई दवाई आप ही को जब खानी पड़ रही है तो कड़वी लग रही है। अभी तो देखते जाइए क्या क्या होता है।
उनको दोबारा वापस आना पड़ेगा। पाकिस्तान और इंडिया की टेंशन तो 1947 से ही चल रही है। 49 में हम लोगों ने पहली जंग की, तब से कई टीमें आई, कई टीमें गई। हमने तेंदुलकर को यहाँ पर खेलते हुए देखा, हमने गवास्कर को खेलते हुए देखा, कपिल देव को खेलते हुए देखा। अब ये जो है मोदी एंड कंपनी, इनको बेसिकली क्रिकेट को जो है मेरा ख्याल है इसको डीटैच करना पड़ेगा अपनी पॉलिटिक्स से, कहीं और स्कोरिंग करें, यहाँ पर ना करें। दूसरा आपका क्वेश्चन ये था कि अगर इंडिया नहीं आएगा तो क्या चैंपियन ट्रॉफी, चैंपियन ट्रॉफी तो होगी। मेरा स्टांस ये है, I am not a decision maker, लेकिन जो डिसीजन मेकर है अगर उन तक आपका ये पैगाम पहुंच रहा है कि अपना जो स्टांस है वो बहुत फर्म लीजिएगा, बहुत स्ट्रिक्ट लीजिएगा। इंडिया आता है आए, इंग्लैंड आता है आए, ऑस्ट्रेलिया आता है आए, नहीं आता ना आए। पाकिस्तान की ग्राउंड से बाहर कोई भी हाइब्रिड की जो डिस्कशन, डिस्कशन ही स्टार्ट मत कीजिएगा। प्रपोजल ही मेरा नहीं ख्याल कि किसी का होना चाहिए ऐसा, जब हम किसी को नहीं कह रहे। और बाकी रह गई जो अगर आप कह रही हैं कि सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से वो ये पॉइंट लेना चाह रहे हैं, तो सबसे बड़ी प्ली ये है कि लास्ट वीक उनका फॉरेन मिनिस्टर इस्लामाबाद में वो जो एस ई ओ है वहाँ पे हो के गए हैं। पाकिस्तान की सिक्योरिटी भी देख ली, पाकिस्तान की सिक्योरिटी की अरेंजमेंट्स भी वो, वो लोग देख चुके हुए हैं। बिला वजह की इसको पोलिटिसाइज़ ना करें और क्रिकेट के जो कलर्स हैं उसको ख़राब ना किया जाए।
ये टूर्नामेंट है आईसीसी का और आईसीसी अपना रेवेन्यू जनरेट करता है बीसीसीआई से, बहुत बड़ा शेयर है उनका। आपको लगता है कि वो अ, इंडिया की बात नहीं मानेंगे?
मेन चीज़ है जी, बीसीसीआई बहुत स्ट्रांग होगा। वो अमित शाह का जो बेटा है वो इस वक्त शायद चेयरमैन भी है उसका, आईसी का भी, आईसीसी का भी है। उनके बड़े अच्छे होल्ड भी हैं, उनका स्टेक भी बहुत बड़ा है क्योंकि वो बड़ी Jay Shah, thank you for correction correcting me. कहने का मतलब है कि जो भी उनका कंसर्न होगा वो अपनी जगह पे है। मेरा पॉइंट फिर ये है, कि
आप कह रहे हो कि इंटेग्रिटी को भी, मतलब सबसे पहले रखो, आप ये कह रहे हो मुल्क को सबसे पहले रखो।
मेरी, हाँ, मेरी नेशनल इंटेग्रिटी, मेरी पाकिस्तान की जो सॉलिडारिटी है और मेरी जो मुल्क की इज़्ज़त है वो किसी गेम से बड़ी से छोटी नहीं है, वो बड़ी ही है। When it comes to Pakistan और और।
आपके मुल्क की इज्जत है? एक भिखारी मुल्क की क्या इज्जत होगी जरा बताइए। आपकी नजर में एक भिखारी की क्या इज्जत है? आप जो सड़क पर निकलते होंगे, आपको भिखारी दिखते होंगे, क्या आप उनकी इज्जत करते हैं? आपकी निगाह में बहुत ऊंचा दर्जा रखते हैं वो? जी बिल्कुल नहीं। वही दर्जा पाकिस्तान का, क्योंकि पाकिस्तान का पीएम भिखारी है, वो दर दर जाकर भीख मांगता है। पाकिस्तान का आर्मी चीफ भीख मांगता है। अभी वीडियो आया है, सऊदी अरब के डेलीगेशन से मिल रहा था सऊदी अरब जाकर, एमबीएस के ऐसे घुटने पकड़ रहा है वो, घुटने। ये देखो वीडियो।
और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप कहते हैं कि पाकिस्तान की एक इज्जत है तो मुझे हंसी आती है आप पर। अफसोस होता है कि ऐसे आंख मूंद कर कैसे आप लोग बैठे रहते हैं। घंटे की इंटेग्रिटी और घंटे की इज्जत है आपकी। भिखारियों की कोई इज्जत नहीं होती, कोई इज्जत नहीं होती भिखारियों की।
और और इंटेग्रिटी ऑफ पाकिस्तान, इस पर कोई कंप्रोमाइज़ मत कीजिएगा प्लीज़।
अच्छा, अच्छा, अ, क्योंकि रिसेंटली 6 महीनों के अंदर चाइनीज सिटीजन्स पर 3 अटैक हुए और चाइना ने एक एडवाइजरी जारी की है अपने सिटीजन्स को कि आपने पाकिस्तान को ट्रैवल नहीं करना है। इस तरह से अभी रिसेंटली आपको पता होगा कराची के अंदर भी ये सब हुआ है। तो जब चाइना ने ये सब बोला है और उनके सिटीजन्स पर अटैक हुए, उनके लिए बम प्रूफ गाड़ियाँ मंगवाई गई हैं, तो इन सारी चीज़ों को, इन सारे हालात को मद्देनज़र रखते हुए वो कह रहे हैं कि इन सिक्योरिटी कंसर्न्स के बाद हम अपनी टीम नहीं भेजेंगे।
वो वही बात वहीं पे आ रही है ना कि फिर पॉलिटिक्स लेके आ रहे हैं ना वो अंदर, क्योंकि चाइनीज़ तो आज भी कहीं ना कहीं काम कर रहे हैं। मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ लाहौर के शहर के बिल्कुल सेंटर में खड़े होके, हम यहाँ से भी चाइनीज़ को देख सकते हैं। वो लोग मार्केट
अबे बड़े होती हो यार, हो को चपड़ हो, गजब आदमी हो यार। अबे तुम्हें समझ में नहीं आ रही है बात कि चाइना ने क्या बोला है तुम्हारे लिए? अगर एडवाइजरी जारी की तो इसका मतलब क्या होता है? सारे चाइनीज देश छोड़कर भाग नहीं गए हैं, लेकिन जो नए आ रहे हैं उनको रोका जा रहा है और जो इधर उधर ट्रैवल करते हैं उनको रोका जा रहा है, उन पर बंदिशें लगाई जा रही है कि भैया मत जाओ, जान की सलामती है। तो इससे आपका देश का नाम बदनाम हो रहा है। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि चाइनीज काम नहीं कर रहे हैं, कर रहे हैं काम। पाकिस्तानियों की समझ ही नहीं है यार।
लोग मार्केट्स में फिर रहे हैं, वो लोग अपने काम कर रहे हैं, वो अपने प्रोजेक्ट्स कंप्लीट कर रहे हैं। I know a lot of Chinese who are working on my motherland. वो अपने प्रोजेक्ट्स, बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स लेके यहाँ पर काम कर रहे हैं। ये कंसर्न नहीं है।
कर रहे हैं, लेकिन चाइना ने एडवाइजरी इशू की ना कि अब नहीं ट्रैवल करेंगे वो, बिकॉज आपको पता है रिसेंटली इसहाक डार के साथ चाइनीज एम्बेसडर की मीटिंग के अंदर काफ़ी तू तू मैं मैं हुई।
अगेन कि वही बात है कि मैं पॉलिटिकल पॉलिटिक्स के ऊपर तो मैं कमेंट करना नहीं चाह रहा, क्योंकि पॉलिटिक्स बड़ी डिफरेंट गेम है। चाइनीज़ के साथ
अबे हूतिए हक को चपड़ हैं, <laughs> ये पॉलिटिक्स नहीं हो रही है डिस्कस, ये सेफ्टी और सिक्योरिटी हो रही है जिसकी चर्चा भारत ने की है। इसका कंसर्न पॉलिटिक्स से नहीं है, इसका कंसर्न सेफ्टी और सिक्योरिटी से है। अब स्क्रीनशॉट लगाता हूं। अभी हाल ही में आपके एक प्राइवेट गार्ड ने, प्राइवेट गार्ड ने दो चीनियों को गोली मार दी, एक प्राइवेट गार्ड ने। इसकी क्या गारंटी है कि हमारी टीम जाए और उनके साथ कोई हादसा ना हो जाए वहां पर? इसकी क्या गारंटी है? और बाद में आप कह दें कि पाकिस्तान को बदनाम कराने के लिए भारत ने खुद ही अपनी टीम पर हमला करा दिया, आप ये भी कह सकते हैं। क्या जवाब होगा हमारे पास? आप बताओ। हमारे किसी एक प्लेयर को कुछ हो गया, कौन जवाबदेह होगा?
आप ये गारंटी दीजिए लिख के कि अगर हमारे प्लेयर को कुछ होता है तो बदले में भारत पाकिस्तान पर बॉम्बिंग कर सकता है और पाकिस्तानी सेना उसका जवाब नहीं देगी, हम भेजते हैं टीम अपनी। और बताओ, दोगे ऐसी गारंटी? नहीं दोगे।
साथ वो वो जो है डार साहब ने क्या किया और क्या नहीं किया, उनको क्या करना चाहिए था और क्या क्या कुछ उनको करना चाहिए, वो सब कुछ तो ठीक शायद नहीं कर रहे ना। मेरा अपना कंसर्न है, मेरा अपना एक वर्डिक्ट है। तो point again is the same कि क्रिकेट को पॉलिटिक्स से अलहदा करना चाहिए। ये जय शाह साहब को भी मैं कहूँगा, अगर मेरा पॉइंट मेरा ये तक पहुँच रहा है, मैं इंडियन क्रिकेट बोर्ड को भी कहूँगा। हम लोग पाकिस्तानी जो हैं, हमने हमेशा यहाँ पर, आपको याद होगा कि मुशर्रफ साहब के दौर में जिस वक्त इंडियन टीम आई है, धोनी वाज आर हीरो, उसके बालों को हम लोग डिस्कस कर रहे थे।
अभी भी विराट कोहली के बहुत फैन है यहाँ पर, रोहित शर्मा के बहुत फैन है यहाँ पर।
एग्जैक्टली हैं, हाँ, वो वहाँ पर जब हमारी टीम गई है, अपार्ट फ्रॉम एक आधा वो जो हरकत, वो जो उन्होंने उसमें एंटाई मुस्लिम की है, वो एंटाई पाकिस्तानी नहीं थी, एंटाई मुस्लिम एक आधा जो हरकत हुई है।
हाँ,
उसके अलावा वो जो उसको उन्होंने हमारा वो जो विकेट कीपर है, क्या नाम है उसका, उसको आवाज़ें शवाज़ें लगाई हैं जब वो स्टेडियम में, उसके अलावा पाकिस्तान को बड़ा वार्म वेलकम मिला है वहाँ पे।
मैं याद दिलाऊं सर, स्क्रीनशॉट लगाता हूं, हमारे प्लेयर को श्रीकांत थे शायद, उनको स्टैब किया जाने वाला था पाकिस्तान में, चाकू लेकर आया था वो बंदा श्रीकांत को मारने के लिए। भूल जाएं हम ये, याद मत दिलाओ सर। आपके किस प्लेयर को चाकू यहां से लेके स्टैब करने की कोशिश की गई, ये बता दो जरा। थप्पड़ मारना हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं और सबूतों के साथ जो करारा थप्पड़ हम मारते हैं वो तो और भी अच्छी तरह से मारते हैं। तो ये झूठ मूठ गोलमोल बात मत करिए साहब, प्रूफ लेकर बैठा हूं, समझे? Anti Muslim, anti Muslim, anti Muslim क्या होता है मैं बताता हूं। दानिश कनेरिया के साथ तुम्हारी टीम वालों ने क्या किया, ये स्क्रीनशॉट लगाता हूं। शाहिद अफरीदी हिंदू होने के साथ उसको कहता था तुम मुसलमान बन जाओ, तो उसको खाने नहीं देता था एक टेबल पर। यह होता है एंटाई हिंदू। शोएब अख्तर ने फिर इंटरवेन किया और शाहिद अफरीदी को गालियां दी। सुनिए शोएब अख्तर की बात।
यार कोई हिंदू है ना वो खेलेगा, और उसी हिंदू ने टेस्ट सीरीज जिताई।
पाकिस्तान है,
मैंने कहा अब बोल,
कनेरिया ने जिता दिया।
और सर ये यहाँ से खाना क्यों ले रहा है? मैं क्या मैं तुम्हारे उठा के ना तुम्हें उठा के बाहर फेंक दूंगा तुम्हें।
आई I agree with you, ठीक है।
मैं मैं कप्तान होगा तो अपने घर पे मैं उठा के बाहर फेंक दूंगा। तेरे मुल्क को अगर छः छः आउट कर दे रहा, मैं क्या दानिश ना होता और समी पहले टेस्ट मैच में आउट ना करता, बड़े बैट्समैन को वो लेके गया था, मैं तो नीचे से आउट किया था ना, लेकिन पहले इनिंग्स में तो किया तो दानिश ने था।
आप जो बात कर रहे हो
अब उसको क्रेडिट नहीं को दे रहा था, अब तो उसको उस तरह से ट्रीट किया तो मुझे उससे बड़ी गर्मी आती थी।
ठीक कह रहे हैं आप, लेकिन राशिद भाई।
ये होता है एंटाई हिंदू। तू बता, कि कब एंटी मुसलमान काम ऐसा किया गया है? तो कहता है कितने हिंदू तेरी टीम में खेलते हैं बे, क्रिकेटर हैं तू, कितने तेरी टीम में हिंदू खेलते हैं? हमारी टीम में जाकर देख कौन कौन खेलता है। संजू सैमसन हो, समझा? हम्म, बात कर। जहीर खान से लेकर अजहरुद्दीन से लेकर किरमानी से लेकर सैयद किरमानी से लेकर कितने नाम गिनाऊं यार तुझे, कितने नाम गिनाऊं? मोहम्मद शमी अभी हमारा खेल रहा था, सिराज खेल रहा है मोहम्मद सिराज, कितने नाम गिनाऊं? तो क्या बात करता है यार। सरफराज अभी खेल रहा था टेस्ट मैच, लाइन लगा दूंगा थप्पड़ों की तरह पे, बात करता है anti Muslim.
We are, हम भी बड़े ओपन हार्ट के साथ उनको वेलकम करने के लिए तैयार हैं। But the point is, again I am saying, again and again I am repeating myself कि ये जय शाह एंड कंपनी को, इसको मेरा ख्याल है क्रिकेट से डिटैच कर लेना चाहिए, पॉलिटिक्स को। अपनी पॉलिटिक्स करें, अपने इलेक्शंस जीते हारे हैं वो करते रहें, हमारी क्रिकेट को छोड़ दें। हाँ, हम जो आठ दस टीमें हैं ना, हमें let us play on the ground.
अच्छा सर, अगर इंडिया के अंदर भी इस तरह से अगर किसी दूसरे सिटीजन्स को टारगेट किया जाए तो मैं पर्सनली अगर अपनी बात करूँ तो मुझे भी ये एक चीज़ ना मेरे दिमाग में खटकेगी कि अगर क्या हमारे प्लेयर्स जाते हैं तो उनके साथ कहीं ऐसा हादसा ना हो जाए। हाँ, अगर उनको हम इस चीज़ की श्योरिटी दिलाएं कि हम लोग आपके प्लेयर्स की गारंटी खुद लेते हैं, सिक्योरिटी इतनी टाइट होगी, नो डाउट पाकिस्तान के अंदर सिक्योरिटी को ठीक करने पर भी फोकस किया जा रहा है, ऐसी बात नहीं है कि फोकस नहीं किया जा रहा, किया जा रहा है। अगर उनको इस बात की श्योरिटी दी जाए तो मे बी पॉसिबल है कि वो इस चीज़ के लिए हाँ कर दे, क्योंकि वैसे आईसीसी का टूर्नामेंट है और आईसीसी के लिए इंडिया की वक़्त बहुत ज़्यादा है।
बिल्कुल होगी जी, आ, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि Pakistan as far as security provide करने की बात अगर आप कह रही हैं ना, तो Pakistan one is the most safest country in the world. जितनी सिक्योरिटी हम देते हैं आप।
Pakistan is the most safest country in the world. भाई चढ़ा लिए क्या तूने शाम को ही? वाह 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 वाह, वरना बिना नशे में हुए तो तू ऐसी बात नहीं करेगा। ये ले अभी ताजा मामला, क्वेटा में स्टेशन पे धमाका हो गया, स्क्रीनशॉट लगा रहा हूं। जब तक स्क्रीनशॉट लिया था तब तक 24 मरे थे, अब हो सकता है नंबर आगे बढ़ गए हों। सेफेस्ट कंट्री है ये, है सेफेस्ट कंट्री। दो दिन पहले दो चाइनीज वर्कर्स को गोली मार दी जाती है, सेफेस्ट कंट्री है जी। एक सौ उनतालीस यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट रहते हैं पाकिस्तान में, सेफेस्ट कंट्री है जी। ओसामा बिन लादेन पकड़ा जाता है जी, दुनिया का सबसे बड़ा आतंकी, सेफेस्ट कंट्री है जी। अभी हाल ही में ओसामा बिन लादेन का एक बहुत क्लोज बंदा, वो भी पाकिस्तान में सिक्योरिटी एजेंसीज ने पकड़ा है, बड़ी सेफेस्ट जगह है जी पाकिस्तान। हाँ, आतंकियों के लिए तो सेफेस्ट जगह है पाकिस्तान, नो डाउट, कैसा लगा थप्पड़? फैक्ट वाला अच्छा लगा? सपने में भी याद आऊंगा मैं अगर तूने मेरा ये वीडियो देख लिया तो, थप्पड़ लगाते हुए। Again I am repeating, Pakistan is a terrorist country. जा जो करना है कर ले, सबूत दे दिए मैंने। अब तू कहेगा कि भारत दहशतगर्द है, एक यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट बता दे, एक बहुत बड़ा आतंकी इंटरनेशनल जो पकड़ा गया वो भारत के अंदर बता दे।
हैं, आपको याद होगा कुछ टीम आई और यहाँ पे वो प्लेयर्स जो थे उन्होंने बाद में कहा कि हमें तो यूँ लगा कि हमारे हमें जो सिक्योरिटी भी मिली वो शायद प्रेसिडेंशियल लेवल पे उनके मुल्कों में नहीं मिलती जो चौदह प्लेयर्स को दी गई।
ये कौन सी कंट्री ने कहा था?
शायद जिम्बाब्वे या कोई टीम ऐसी आई थी। जब शुरू शुरू में टीमें दोबारा आनी शुरू हुई हैं हमारी श्रीलंकन टीम के काफ़ी अरसे पाँच छः माह के पॉज के बाद जब दोबारा क्रिकेट शुरू हुई, हमारी सिक्योरिटी अभी भी आप देखिए, कोई भी आप वीडियो निकाल के देख लीजिए, जब टीम जाती है दस गाड़ियां उसके आगे हैं, दस गाड़ियां उसके पीछे हैं, बंदे आ रहे हैं, सिक्योरिटीज़ हैं।
श्रीलंकन टीम पर अटैक के बाद, शर पर पसंद अनासिर ना फिर भी बीच में आ जाते हैं, जैसे चाइनीज सिटीजन्स के आगे खुदकुश हमला आवर ने आकर धमाका कर दिया था। मैं उसी चीज
अरे ओ कमअकल इंसान, मैं तुझे समझाता हूं। सेफ कंट्री उसको कहते हैं जहां पर सिक्योरिटी देने की जरूरत नहीं पड़ती कि दस गाड़ियां आगे दस गाड़ियां पीछे, दस गाड़ियां सिक्योरिटी की आगे चल रही हैं, दस गाड़ियां सिक्योरिटी की पीछे चल रही हैं। इसका मतलब है कि वो देश उतना ही अनसेफ है। सेफ का मतलब होता है भारत, जहां यहां पे बड़े बड़े डिप्लोमेट, एम्बेसडर ऑटो से चले जाते हैं बिना किसी सिक्योरिटी के, सड़कों पर घूम रहे होते हैं। तुम्हारे यहां के डिप्लोमेट्स जाते हैं ऐसे क्या? सिक्योरिटी के साथ गए थे, ये स्क्रीनशॉट लगाता हूं, ग्यारह एम्बेसडर्स, उसमें रशियन भी था, हमला हो गया, बाल बाल बचे, उसमें एक तुम्हारे पुलिस वाले की जान चली गई, बाल बाल बचे, और तुम कहते हो कि सेफ है। अबे वो अकल के दुश्मन, जितनी सिक्योरिटी प्रोवाइड कराओगे मतलब खतरा उतना ही बड़ा है, जितनी कम सिक्योरिटी रहेगी इसका मतलब है कि वो देश वहां पर उतना ही कम खतरा है। लेकिन तुम्हें तो बात समझ में आती नहीं है, तुमको लगता है कि प्रोटोकॉल देंगे, बिल्कुल देंगे। अब ये जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए थी कि एक टीम के लिए बीस गाड़ियां दी जाएं और सौ जवान लगाए जाएं। खतरा है तब तो। रात को अगर मच्छरदानी लगा के सो गए, इसका मतलब यह नहीं कि मच्छर बहुत ज्यादा है तब मच्छरदानी लगा रहे हो। अगर जहां मच्छर ही नहीं होंगे वहां मच्छरदानी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी भाई, आराम से सो।
पाकिस्तानियों का जवाब नहीं है यार, एकदम बददिमाग लोग हैं, बुद्धि नहीं है। <laughs>
तो मैं उसी चीज़ की बात कर रही हूँ कि उनको ये यकीन दहानी करवाई जाए कि सिक्योरिटी में आपको कोई मसला नहीं मिलेगा।
वो हम उनको एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा यकीन दहानी करवा चुके। आपको क्रिकेट भी हो रही है, अब तो खैर पीएसएल के भी दो तीन चार वर्जन्स दोबारा क्रिकेट शुरू होने के बाद हो चुकी।
अच्छा,
इंग्लैंड इंग्लैंड रिसेंटली आया हुआ था हमारे पास, खेल के गए हैं। इंग्लिश प्लेयर्स को अगर कोई प्रॉब्लम नहीं थी तो इंडियंस जो हैं वो कोई कागज़ के तो बने नहीं हुए। सेम उन्हीं रस्तों से इंडियंस ने भी आना है जिनसे इंग्लैंड के प्लेयर्स चल के आए थे। उन्हीं पिचेस पे, उन्हीं स्टेडियम्स में, उसी जो है वो स्पेक्टेटर्स के अंदर उन लोगों को खेलना है जिस पे इंग्लैंड खेल के गई है। तो ये प्ली बनती नहीं है जी, ना आईसीसी की ना बीसीसीआई की।
अगर हाइब्रिड मॉडल पर हो गया,
गजवाए इंग्लैंड करना है पाकिस्तानियों को, इंग्लैंड की कोई काउंटी कश्मीर की तरह पाकिस्तान को कब्जे में करना है। इंग्लैंड पाकिस्तान का दुश्मन है, इंग्लैंड से चार लड़ाइयां लड़ी हैं पाकिस्तान ने। इंग्लैंड में जाकर मुंबई की तरह अटैक कराया था क्या पाकिस्तानियों ने? अबे हूतिए, हकोचा पढ़ें, ये लॉजिक नहीं चलेगा, ये लॉजिक नहीं चलेगा, क्योंकि पाकिस्तानियों के लिए इंग्लैंड और भारत एक जैसे मुल्क नहीं है। क्या इंग्लैंड आपका दुश्मन है? क्या आप, आप सौ पाकिस्तानियों से अभी पूछो इंग्लैंड दुश्मन या दोस्त, तो कहेंगे दोस्त नहीं है। आप सौ पाकिस्तानियों से पूछो भारत दोस्त है दुश्मन, निन्यानवे कहेंगे कि दुश्मन। फर्क है सर दोनों के स्टेटस में। ये लॉजिक घटिया लॉजिक मत दीजिए, इलॉजिकल बात मत कीजिए कि आपके बहकावे में लोग आ जाएंगे। नहीं नहीं, जैसा इंग्लैंड वैसा इंडिया नहीं है, इंग्लैंड जैसा वैसा इंडिया। गजवाए हिंद होना है, गजवाए इंग्लैंड नहीं होना। <laughs>
हाइब्रिड मॉडल पर हो गया सर, फिर हमारी क्या इमेज जाएगी?
No way, straight away no way.
ICC का है सर टूर्नामेंट, हम सिर्फ होस्ट कर रहे हैं, डिसीजन आईसीसी का ही रहेगा।
आईसीसी प्लस का भी हो तो नो वे। मेरे पाकिस्तान की इंटेग्रिटी पे नो वे, मेरा तो कोई कमेंट नहीं है।
हम तो कह ही सकते हैं, लेकिन हम लोग फिर भी मान जाएंगे।
फिर ये नालायकी है हम लोगों की। फिर मेरा ख्याल है वो सारा जितने भी ऑफिशियल्स हैं उन सबको लपेट देना चाहिए। अगर उनमें इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो they can face the music, तो then I don't think so कि they are capable enough to handle that. इतनी इतनी बड़ी सीटों पे इतने इतने मिलियंस के पैकेज लेके जो बंदा बैठा हुआ है, उसमें इतनी कैपेसिटी और इतना उसमें कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि वो इसको फेस कर सके। ऑब्वियसली किसी सीट पे किसी बंदे को बिठाया ही इसलिए जाता है कि कोई चीज़ ख़राब होगी तो उसको ठीक करनी है। अगर उसको इस वक्त पाकिस्तान की सिक्योरिटी सिचुएशन को प्रेजेंट करना है, आपको प्रेजेंटेशंस अच्छी करनी पड़ेगी। आपको अपनी सिक्योरिटी की जो है वो आप मीडिया के आप लोग हैं, आप तक पहुंचाएं कि हम कितनी अच्छी सिक्योरिटी दे रहे हैं, बीसीसीआई तक पहुंचाएं, आईसीसी तक पहुंचाएं।
उनको मेक श्योर करवाएं। हम ऑलरेडी कर चुके, एक दफ़ा नहीं, हम लोग बीसियों दफ़ा जो है ऑन ग्राउंड हमने प्रैक्टिकली इसकी डेमोन्स्ट्रेशन दी है कि हम लोग सेफ़ हैं। पाकिस्तान एक safe cricketing play, cricket playing nation है और मेरा नहीं ख्याल कि हमें मज़ीद किसी की ज़रूरत है और डेमोन्स्ट्रेशन की।
देखते हैं कि हाइब्रिड मॉडल पर होगा या नहीं। Thank you sir.
उनकी किस बात पे यकीन करें? पिछले दो साल से वो उनके कितने बयान चेंज हो चुके हैं। कभी कहते हैं आएंगे, कभी कहते हैं नहीं आएंगे,
उन्होंने तो कहा ही नहीं कि हमारी टीम आएगी।
सिर्फ लाहौर नहीं, उनके मीडिया की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये सारे रूमर्स मीडिया में होते हैं, ठीक है। दूसरी, अब कभी कहते हैं हम लाहौर खेलेंगे सारे मैच, ठीक है, कभी कहते हैं हमारे मैच जो हैं वो श्रीलंका में शिफ्ट करवा दें तब खेलेंगे। तो इन बातों से फ़र्क कोई नहीं पड़ता। एंड पे जो डिसीजन आईसीसी लेगी,
यार मुझे क्यों लगता है कि ये जो बंदा आया ना बोलने, ये वो एक नॉर्मल सना के भी चैनल पे आता है, वो अकबर अकबर क्या नाम है, वो बड़ा इंडिया की तारीफ करता है, ये उसका भाई ही लगता है मुझे लगता है। इसके नैन नक्श और इसका हाव भाव भी वो प्रो इंडिया है, ये एंटी इंडिया है। ये एक दो बार और चैनल्स पे आ चुका है और मुझे लग रहा है कि ये जरूर आपस में कोई कजन ब्रदर या ब्रदर हो सकते हैं। बिल्कुल मुझे मतलब वही वाली फील आ रही है, I don't know, but मुझे पूरी वही वाली फील आ रही है एकदम, मुझे लग रहा है ऐसा, बोलने का अंदाज भी वैसा ही है।
डिसीजन आईसीसी लेगी वो उस पर उन्हें अमल करना पड़ेगा।
तो आपको लगता है आईसीसी इंडिया के अगेंस्ट फैसला ले सकता है?
हाँ, अगर इस लिहाज से देखा जाए कि इंडिया कितनी बड़ी पावर है, क्रिकेट में इंडिया का कितना पैसा जा रहा है, तो फिर तो ज़रा मुश्किल लगता है, ठीक है। लेकिन आईसीसी टूर्नामेंट है, चैंपियंस ट्रॉफी जैसे वर्ल्ड कप है, इन्होंने इसको भी बिल्कुल एशिया कप की तरह समझा हुआ कि हम जैसे एशिया कप में अपनी मर्ज़ी कर ली थी, इसमें भी अपनी मर्ज़ी कर लेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि हर दफ़ा ऐसा हो सकता है, इस दफ़ा इन्हें आना पड़ेगा।
सर, आईसीसी के लिए इंडिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आईसीसी का पैसा ही बीसीसीआई से जनरेट होता है। इंडिया इतनी बड़ी क्रिकेट वर्ल्ड में एक नाम रखता है, तो इंडिया का फैसला आईसीसी कैसे रद्द करेगा?
सर जी आईसीसी का नहीं, पाकिस्तान का क्रिकेट इंडिया के पैसे से चलता है, और ये मैंने नहीं कहा था, स्क्रीनशॉट लगा देता हूं, रमीज राजा ने कहा था ये, तब वो पीसीबी के चीफ थे और उन्होंने कहा था कि अगर मोदी चाहें तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का पैसा रुक सकता है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड तबाह हो सकता है, पाकिस्तान में क्रिकेट तबाह हो जाएगी, हमारे पैसे से खेलते हो तुम लोग क्रिकेट पीसीबी वालों। और ये मेरा दावा नहीं था, ये तुम्हारे पीसीबी के चीफ का दावा था। और तुम्हारे पीसीबी चीफ ने एक और बदतमीजी की थी एशिया कप में, बोला था अगर भारत की टीम एशिया कप खेलने नहीं आएगी तो पाकिस्तान की टीम हम नहीं भेजेंगे। बड़ी कूद कूद के बोल रहा था। पाकिस्तान की टीम आई भी, थूक के चाटा भी, पाकिस्तान की टीम आई भी, हार के भी गई, और रमीज राजा के पिछवाड़े पर लात मारकर पीसीबी से भगा दिया। ये है बीसीसीआई की पावर, ये है भारत की पावर।
पाकिस्तानी आवाम क्या है बे, कीड़े मकोड़े हो तुम लोग, तुम्हारे ही लोग तुम्हें कीड़े मकोड़े समझते हैं। कभी जाके पीसीबी वाले से पूछा तुम लोगों ने, या पीसीबी के सामने जाके प्रोटेस्ट किया कि तुमने ऐसा कैसे किया, क्यों गए तुम वहां पर? इस बार भी लेटोगे, 71 में भी लेटे थे तिरानवे हजार, इस बार फिर लेटोगे, एशिया कप में भी लेटे थे, Champions Trophy में भी लेटोगे। और मैं फिर कहता हूं, ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी तक नहीं आई है, कभी एक भी नहीं, ना बीसीसीआई से ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, एक बार भी नहीं आई है। मीडिया में खबरें चल रही, चलने दो ना यार, जब ऑफिशियल स्टेटमेंट आ जाएगी तब बात करेंगे।
हाँ, ये मेरे ख्याल में आपका ये इस इंटरव्यू को सबसे बड़ा जोक है। क्यों? क्योंकि इंडिया पाकिस्तान के बगैर ज़ीरो है। अगर इंडिया खेलेगी, पाकिस्तान नहीं खेलेगी, Champions Trophy बिल्कुल फेल है, बिल्कुल फेल है।
कैसे? अच्छा, वो कैसे?
वर्ल्ड कप में अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप
यही तो कराना है, Champions Trophy को फेल करना है। और इंडिया पाकिस्तान पर अगर जीरो है, अबे जाओ बे, तुम अपने क्रिकेट की हालत देख लो, पिछले बारह साल में हमने क्या किया है। हमने तो तुम्हारे बगैर भी क्रिकेट खेली है ना, हमारा देखो और तुम्हारा देखो, तुम बर्बाद हो रहे हो, हम आबाद हो रहे हैं। कैसे बच्चों की तरह बातें करते हो यार तुम लोग, बोल कुछ और देते हो, ग्राउंड रियलिटी कुछ और होती है। इंडिया पाकिस्तान के बगैर क्रिकेट में कुछ नहीं है। <laughs> तुम्हारी क्रिकेट बंद होने वाली है, मरने वाली, मर चुकी है वैसे क्रिकेट अभी। तुम कहीं तुम अपने टेस्ट टीम का दर्जा भी ना खो दो, ये देखना।
हुआ था, पाकिस्तान इंडिया का जो मैच हुआ था वो पूरे वर्ल्ड कप का सबसे बड़ा मैच था। उससे पहले जो ऑस्ट्रेलिया में मैच हुआ था उस मैच में भी जो हमारा इंडिया का पहला मैच था और पहला ही बड़ा मैच था, अस्सी हज़ार लोगों ने वो मैच देखा था और उसके बाद कोई मैच पचास हज़ार पे भी नहीं गया था। तो ये टूर्नामेंट का सबसे बड़ा झूठ होगा कि पाकिस्तान टूर्नामेंट करवा रहा है, वो कहीं और करवाए या पाकिस्तान ना खेले तो Champions Trophy को व्यूअरशिप मिल सकती है, नहीं मिल सकती। अकेला।
हाँ तो ये बोलो ना, पाकिस्तान करा ले, पाकिस्तान खेल ले, व्यूअरशिप ले ले। अगर पाकिस्तान के बगैर इंडिया जीरो है तो इंडिया नहीं खेलेगी, करा लो भाई। ये कहने में शर्म आती है, इंडिया के बगैर पाकिस्तान का क्रिकेट नहीं है, इंडिया के बगैर पाकिस्तान की कोई इमेज नहीं है, इंडिया के बगैर Champions Trophy नहीं। पाकिस्तान जैसी टीम आएंगी जाएंगी चली जाएंगी, क्या फर्क पड़ता है। दोस्तों बड़ा मजा आ रहा है, फिर से एक बार शुरू हो गया है पूरा खेल। अब पाकिस्तानियों को रोते हुए देखना बड़ा मजा आता है यार, बहुत मजा आता है, झूठ बोलना बहुत मजा आता है। आप comment करके बताएं आप क्या कहते हैं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।